पुलिस जिला नवगचिया में भारी मात्रा में गांजा बरामत बेगु सराई में चुनाओं के दवरान खपाने की आशंका भागलपुर में पुलिस जिला नवगचिया के भावानी पुर्थाना शित्स के एनच 31 पर बिर्बन्ना चौक के समीब पुलिस ने कारवाई करते हुए एक कार से लगभग 93 किलो गांजा बरामत कर लिया है पुलिस ने इस दौरान तीन तसकरों को भी दबूचा है संबन में नवगचिया के एसडी पी ओ दिलिप कुमार ने मामले की विस्तार से जानकारी देते हुए कहा कि एनिच 31 पर बिर्बन्ना के समीब गोपनी सुचना के अधार पर भवानीपुर और बेपूर की पुलिस ने सयुक्त रूप से कारवाई करते हुए एक कार से 93 किलो गांजा बरामत किया है इसके साथ ही पुलिस ने गांजा तसकरी के आरोप में यूपी के देवरिया निवासी रिद्यानन्द उपार ध्याय और पश्चिम बंगाल के अलुपूर निवासी अखिल दास एवं कुझ बिहार निवासी सुजीत राई को गिरिफतार कर लिया है SDPO की माने तो गांजा पश्चिम बंगाल से लाया जा रहा था वहीं से बेगुसराई शेत्र में खपाने की तयारी थी SDPO ने बरामत गांजे की अनुमानित कीमत लगभग 20 लाख के करीब होने की बात कही है सब्सक्राइब करने पर पता चला कि यह तो गाजा है और उसमें तीन लोग गाड़ी में सवात थे तो गाड़ी और तीन लोग और जो गांजा का प्रैकेट्स है उसको निकाल के वजन पिया गया है तो अभी तक जो हम लोग वजन पिया है उसके हिसाब से 93 के लिए गांजा बरामत हुआ अनुमानित कीमत मार्केट में इसका है जरूर होना चाहिए यह लोग यहां से बंगाल से लिक्या रहते और बेगुसराय से आगे जाते कहां जाते यह तो नहीं बता पार हैं पूझताच में पता चलेगा कारवाई कहां पर किया गया तो तो कितने पुलिस पदाधिकारे का इस कारवाई में योग दादा है इसमें वह पूल ठाना प्रवारी थे इंस्केटर साब थे कि अधिन थाने के ओर लोग भी थे हैं लीडिंग इन ही तिन लोगों करते हैं